नमस्ते बाई बेहनों आप सबको मेरा कोड़ी कोड़ी प्रणाम आज मैं आपको सुना रहे हूँ सिरी महा लक्षमी जी की कहानी नमबर दो जरूर सुने लाइक करें सस्क्राइब करें कार्तिक महिने में पूजा पाठ और दान असनान का बड़ा महत्व है जरूर सुने लक्षमी जी की कहानी आपके घर में भी लक्षी मा आएगी खुशी कुशी सी वहीं रहेगी बोलो लक्षी माता की जै हो एक नगर में एक शाहुकार रहता था उसकी एक लड़की थी उसने देखा कि लक्षमी जी उसी पीपल से निकला करती है एक दिन लक्षमी जी उस शाहुकार की लड़की से बोली कि मैं तुझ पर बहुत प्रश्ण हूँ इसलिए तू मेरी सहेली बन जा लड़की बोली छमा कीजिए मैं अपने माता पिता से पूछ कर बतलाऊंगी इसके बाद वे अपने माता पिता की आग्या पाकर सी लक्षमी जी की सहेली बन गई श्री महा लक्षमी जी उससे बड़ा प्रेम करती थी बोलो लक्षमी माता की जैहो लक्षमी माता उस लड़की से बड़ा प्रेम करती थी एक दिन लक्ष्मी जी ने उस लड़की को भोजन का निमंतन दिया जब लड़की भोजन करने के लिए आई तो लक्ष्मी जी ने उसे सोने चांदी के बरतोने में खाना खिलाया और सोने की चौकी पर बिठाया और उसे बहु मुल्य वस्त्र उड़ने को दिया इसके बाद लक्षमी जी ने कहा कि मैं भी कल तुम्हारे यहां जीमने के लिए आउंगी लड़की ने स्विकार कर लिया और अपने माता पिता से साभ हाल कहे कर सुनाया बोलो लक्षी माता की जै हो तो यह शुनकर उसके माता पिता बहुत खुश हुए परंदो लड़की उदाश होकर बैट गई कारण पूछने पर उसने अपने माता पिता को बताया कि लक्षमी जी का वैभो बहुत बड़ा है मैं उन्हें कैसे संतुष्ट कर सकूँगी उसके पिता ने कहा कि बेटी गोवर्क से जमीन को लीप कर जैसा भी बन पड़े रूखा सुका सरदा और प्रेम से खिला देना यह बात पिता कहने भी न पाया कि सहसा एक चील मनराती हुई आई और किसी रानी का नौलखा हार वहीं पर डाल गई यह देखकर सावरकार की लड़की बहुत प्रशन हो गई बहुत खुश हो गई उसने उस हार को थाली में डाल कर अच्छे से धक कर रख दिया जब तक स्री गणेश जी और लक्षमी जी वहां आए जब तक लक्षमी जी और गणेश जी वहां आगए लड़की ने उन्हें सोने की चोकी पर बैठने को कहा इस पर स्री महा लक्षमी जी ने कि इस पर तो राजा रानी बैठते हैं लक्षमी जी ने कहा कि इस पर तो राजा रानी बैठते हैं हम कैसे बैठें बहुत आगरे करने पर लक्षमी जी और गणेश वगवान जी ने बड़े प्रेम से भोजन किया लक्षमी जी और गणेश जी के घर में आने से सावकार का घर सुक्षमपती से भर गया, ये लक्षमी जी ये लक्षी माता जिस परकार उस लड़की को दिया, उसी परकार के सभी घरों में शुक्षम्रिदी बना के रखना, शुक्षम्रिदी देना, खुशाली देना, बोलो अच्छे माता कीजे हो राधे